UP के गोंडा में चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस पटरी से उतर गई और इसमें कई लोगों की मौत हो गई। इस घटना के बाद लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि बीते कुछ महीनों में एक के बाद एक एक्सीडेंट हुए हैं और लोगों की जान गई है। अब गोंडा में हुए हादसे के बाद एक बार फिर से सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिर रेलवे में सुरक्षा के नाम पर क्या हो रहा है। और ये घटना तब हुई है जब नई सरकार का पहला बजट आने वाला है। आपको बता दें कि मोदी सरकार ने ही कुछ साल पहले रेल बजट की परंपरा को खत्म कर दिया था और एक ही बजट पेश होना शुरू हो गया था। लेकिन रेलवे की हालत कैसी है, ये एक्सीडेंट काफी कुछ कह रहे हैं। वहीं इसी को लेकर के अब कांग्रेस पार्टी हमलावर हो गई है। Priyanka Gandhi ने केंद्र सरकार से सवाल पूछा है कि यूपी में चंडीगढ़ और डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस के पटरी से उतर जाने की वजह से कई लोगों की मौत का समाचार बेहद दुखद है। प्रभु दिवंगत आत्माओं को शांति दे। शोक संतप्त परिजनों के प्रति हमारी गहरी संवेदनाएं हैं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूं कि घायलों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ मिले। लगातार हो रहे बड़े बड़े रेल हादसों में सैकड़ों जानें जा चुकी हैं। रेलवे में लाखों पद खाली पड़े हैं। कवच जैसे सिस्टम सरकारी लेट लतीफी का शिकार हैं, लेकिन सरकार की तरफ से कोई जिम्मेदारी नहीं तय की जा रही है। आखिरकार आम लोगों की सुरक्षा से जुड़े हुए इन महत्वपूर्ण सवालों पर सरकार खामोश क्यों है? रेल दुर्घटनाओं को लेकर किसी की जिम्मेदारी क्यों नहीं तय की जा रही है? यानी Priyanka Gandhi के निशाने पर सीधे प्रधानमंत्री मोदी और उनके रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं, जिनका आज जन्मदिन भी है। वहीं दूसरी तरफ राहुल गांधी ने भी निशाना साधा है। राहुल गांधी ने लिखा, Uttar Pradesh के गोंडा में चंडीगढ़ डिब्रूगढ़ एक्सप्रेस के डीरेल होने से कई यात्रियों की मृत्यु का समाचार अत्यंत दुखद है। शोकाकुल परिजनों को अपनी गहरी संवेदनाएं व्यक्त करते हुए घायलों के शीघ्र से शीघ्र स्वस्थ होने की आशा करता हूं। कांग्रेस कार्यकर्ताओं से अनुरोध है कि राहत और बचाव प्रयासों में हर संभव सहायता प्रदान करें। लगातार हो रही रेल दुर्घटनाएं अत्यंत चिंताजनक और सरकार के कुप्रबंधन और उपेक्षा का परिणाम है। कुछ दिन पहले हुई लोको पायलट से चर्चा और हाल के ट्रेन हादसों पर रेलवे सुरक्षा कमिश्नर की रिपोर्ट भी यही स्पष्ट करती है कि सरकार तुरंत इसकी पूर्ण जिम्मेदारी लेते हुए यात्रियों की सुरक्षा और दुर्घटनाओं को रोकथाम करने के लिए अपनी रणनीति देश को बताए। इसके साथ ही कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने भी निशाना साधा है। अजय राय ने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
देखिए, अब ये जांच का विषय है। ये ट्रेन की कई घटनाएं हो चुकी हैं, ट्रेन एक्सीडेंट हो गया है। मैं समझता हूं कि उसकी जांच करें, जो लोग उसमें दोषी हैं। इसके पहले भी तमाम बातें लोग करते रहे हैं। ट्रेन हादसे हो रहे हैं, लोगों की जानें जा रही हैं और कोई मेंटेनेंस और कोई व्यवस्था नहीं कर पा रहे हैं। तत्काल इस पे जो लोग जहां भी दोषी हैं, और सबसे पहले तो मैं ही कहूँगा कि सबसे बड़ा अगर कोई दोषी है तो रेल मंत्री है। रेल मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए। इनके मंत्रिमंडल रहते कितने ट्रेनें लड़ चुकी हैं, कितने लोग मर चुके, इसकी भरपाई कौन करेगा?
सर, राहत बचाव कार्य को लेकर क्या कहेंगे, मुआवजे को लेकर क्या कहेंगे घायलों के लिए?
नहीं, मुआवजा जितने भी हमारे मुझे सब जानकारी आई, कुछ लोग की मृत्यु भी हुई है। कम से कम एक एक परिवार को 50-50 लाख मुआवजा दिया जाए और जो घायल हैं उनको तत्काल अस्पताल एडमिट करा के अच्छे से कराई जाए। और हम सब पूरी कांग्रेस पार्टी इस पर दुख व्यक्त करती है, मृतक को श्रद्धांजलि अर्पित करती है।
आपको बता दें कि रेलवे में लगातार घटनाओं का क्रम जारी है और उन्हीं में से एक ये UP की घटना है। आपको बता दें कुछ दिन पहले राहुल गांधी पुरानी दिल्ली स्टेशन में जाकर के लोको पायलट से मिले थे, जहां उन्होंने चिंता जताई थी उनकी ड्यूटी के घंटों को लेकर के। हालांकि बाद में सरकार ने तमाम प्रयत्न करते हुए ये साबित करने की कोशिश की थी कि वो पायलट अलग अलग जगहों के बुला करके उन्हें एक तरह से कैमरों के सामने राहुल गांधी ने स्टंट किए थे। लेकिन राहुल गांधी की जो बात बीते कुछ दिनों से वो दोहरा रहे हैं, वो धीरे धीरे आखिर कैसे दुर्घटनाएं वैसी ही हो जाती हैं, ये भी सोचने वाली बात है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए Oneindia Hindi के साथ।